हेलो एवरीवन, अगेन आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल पे। सो, दोस्तों आपको भी पता है कि यार मार्केट 70% sideways होता है और 30% ट्रेंडिंग होता है। बट वो जो 70% मार्केट sideways होता है ना, वहां पे एज अ ऑप्शन बायर हम लोग लॉस कर देते। प्रीमियम जीरो हो गया, मार्केट में अननेसेसरी मैंने ओवर ट्रेड करके कैपिटल जीरो कर दिया। ये बहुत ज्यादा इश्यू होता है क्योंकि अगर दो से तीन दिन index sideways है तो जो लास्ट वीक में पूरे कमाए हुए पैसे लोग ऑप्शन बाइंग में लूज कर देते या फिर index में ट्रेड करके लॉस कर देते। बट फिर करे तो क्या करे, मार्केट sideways है, ट्रेड तो करना है। तो यस दोस्तों, आप उस टाइम पे stocks में ट्रेड कर सकते हो। जैसे अगर हम लोग मार्केट में नए आए तो आपको पता है एक से दो साल तक हम लोग stocks में equity में ट्रेड करते हैं। जैसे जैसे कि रिलायंस अगर ऊपर गया तो आपने रिलायंस बाय किया, एचडीएफसी बैंक नीचे गई तो आपने एचडीएफसी बैंक को सेल कर दिया, ये आपका cash market हो गया, है ना। उसी टाइम अगर आपको तीन से चार साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसके फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड कर सकते हो। जैसे जैसे कि एसबीआई अगर ऊपर गई तो आपने एसबीआई का कॉल बाय किया, आईसीआईसीआई बैंक नीचे गई तो आपने आईसीआईसीआई बैंक का पुट से बाय कर दिया। इसी टाइम जब index sideways रहती है तो ये stocks जो है वो चलते रहते हैं और अगर एक आध स्टॉक आपको अच्छा खासा मिल गया तो वो एक दिन में फाइव फाइव परसेंट भी भाग जाता है, है ना। तो आप index के साथ साथ stocks में भी ट्रेड कर सकते हो। अगर आपको चाहिए तो फुल टाइम stocks में करना तो फुल टाइम भी, भी कर सकते हो। अब यहाँ पे और एक क्वेश्चन आता है कि हमें तो पता है यार stocks में ट्रेड करना वगैरह है, स्टॉक सिलेक्ट कैसे करें, हमें कैसे पता चलेगा कि कोई स्टॉक भागने वाला है या फिर कोई स्टॉक जो है वो नीचे गिरने वाला है। तो दोस्तों आज मैं आपको बहुत एकदम इजी मेथड में बताने वाला हूं कि किस तरह आप इंट्राडे में स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद ये आपके ऊपर है कि आपको equity मतलब स्पॉट में करना है cash market में, या फिर अगर आपको इसमें फ्यूचर एंड ऑप्शन में करना है, है ना। बाकी आपका कोई भी रिकमेंडेशन रहेगा, आपका कोई भी कमेंट रहेगा, आपका कोई भी सजेशन रहेगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। ये वीडियो पूरी की पूरी देख लेना। मैंने अननेसेसरी चीजों को कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया हुआ है, ये इंडिकेटर वगैरह ये सब यहाँ वहां से लगाना नहीं। आपको बना बनाया अगर stocks मिल रहे तो क्यों ना हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें ट्रेड कर सके। तो चलो हम लोग वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर देना और लाइक करना मत भूलना। ओके सो दोस्तों देखो अभी आपको क्या करना है, मैं यहाँ पे एक आपको एकदम इजी मेथड बताने वाला हूँ जहाँ पे आपको सब बना बनाया जो चीज़ है वो मिल जाएगी। आपको बस अभी धन को स्कैनेक्स के साथ कनेक्ट करना है। उसको कनेक्ट करने के लिए आपको बस स्कैनेक्स में गूगल पे जाओ और स्कैनेक्स सिलेक्ट कर लो और उसको धन के साथ कनेक्ट कर लो। उसके बाद आपको बस लाइव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लाइव पे क्लिक करोगे आपके सामने ये देखो, अब ये सब यहाँ पे क्या कैसे फिल्टर है कि आपको कौन से कौन से स्टॉक चाहिए। अभी मैंने फिल्टर लगाया है ब्रेकआउट वाले, नियर हाई वाले, उसके बाद वॉल्यूम अच्छा खासा आया है वो। तो अब मुझे यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो स्टॉक दिख रहा है वो देखो ये श्रीराम फाइनेंस। और हम लोग अब यहाँ पे श्रीराम फाइनेंस को सर्च करते हैं तो अब ये श्रीराम फाइनेंस, अब देख लो ये यहाँ से ऊपर जा रहा है, तो आप यहाँ पे श्रीराम फाइनेंस में भी ट्रेड ले सकते हो। मेरे ख्याल से मैंने यहाँ पे श्रीराम फाइनेंस लगा के रखा है, यस ये देखो।
अब अगर आपको इसको एफ एन ओ में ट्रेड करना है आप एफ एन ओ में कर सकते हो। अगर आपको इसको cash market में करना है आप इसमें cash market में भी कर सकते हो। जैसे अभी श्रीराम फाइनेंस है, अब मुझे इसमें अगर ये ब्रेकआउट पे अब मैं दस स्टॉक यहाँ पे ले लेता हूँ। अब देखो ये मैंने श्रीराम फाइनेंस के दस स्टॉक ऐसे ही ले लिए। जिसको जिसको cash market में ट्रेड करना होता है वो तो अभी है देखो अभी थोड़ा ऊपर जा रहा है, आपको अगर इसमें एस एल लगाना है एस एल भी लगा सकते हो। बाकी अगर आपको इसका एफ एन ओ में करना है कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में करना है तो आप बस राइट क्लिक कर देना, ऑप्शन चेन में आओ। अब यहाँ पे थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अगर आप यहाँ पे कॉल देखोगे श्रीराम फाइनेंस का तो आप इसमें भी प्लान कर सकते हो। अब ये हमने स्पॉट में लिया है, आप इसके कॉल में भी प्लान कर सकते हो। तीन सौ का एक लॉट है, चलो मैं यहाँ पे आपको ट्रेड करके दिखा देता हूँ। अब देखो मैंने यहाँ पे एक, एक लॉट ले लिया है seventy three point, seventy three point twenty पे तीन सौ का लॉट लिया है। तो अब ये मेरी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कितनी हुई है, three hundred into seventy three point twenty five. देखो ये ट्वेंटी वन थाउजेंड में अभी मैंने ये ट्रेड लिया है। ये जो चल रहा है ये cash market का है, जो सिर्फ equity में करते हैं लेफ्ट साइड में। और ये जो लिया है ये मैंने प्योर ऑप्शन बाय किया हुआ है, जो कॉल ऑप्शन कहते हैं ना, इसमें मेरी इन्वेस्टमेंट कुछ बीस इक्कीस हज़ार रुपये की हुई है। अब देखना ये स्पॉट में ऊपर चल, क्योंकि मैंने बस दस स्टॉक लिए थे इसके, और ये जो ये एफ एन ओ है। वैसे ही अभी आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक है, देखो ये श्रीराम फाइनेंस फिल्टर करके दे रहा है, है ना, क्योंकि ये और ज़्यादा भाग रहा है इसके लिए, तो आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। तो अगर एक स्पाइक आता है यहाँ से तो अच्छा खासा बन जाएगा। अगर यहाँ पे दो हज़ार प्रॉफिट होता है तो देखेंगे हम लोग इसमें से फिर निकल जाएंगे, क्योंकि हमारे इन्वेस्टमेंट भी ट्वेंटी वन थाउजेंड की ही थी। अगर टेन परसेंट भी मिल गया हम लोग इसमें से निकल जाएंगे। तो ये बहुत ईजी मेथड है। अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे बियरिश स्टॉक देखने हैं, मुझे लगता है कि ये नीचे जाएगा, तब आप यहाँ पे बियरिश सिग्नल पे क्लिक करो। देखो ये बहुत सिंपल और एकदम इजी मेथड है, आपको कुछ रॉकेट साइंस ही नहीं लगाना है यहाँ पे। इसको निकाल दो और यहाँ पे नियर लो पे क्लिक कर दो, बस बियरिश स्टॉक आ जाएंगे आप, है ना। देखते हैं अब ये देखो ये स्पॉट में और ऑप्शन में देखो कैसे फर्क होता है। ये अब देखना आप स्पॉट में ये सही चल रहा है, बट प्रीमियम देखे आपने किस तरह रिएक्ट कर रहे हैं। ये मैंने स्पॉट में किया था, equity में। अब ये मैं आपको क्यों करके दिखा रहा हूँ कि जिसको equity करना है ये लेफ्ट साइड में आपके लिए, जिसको ऑप्शन करना है इसमें stocks में ऑप्शन करना है राइट साइड का ऑप्शन आपके लिए। तो ये दोनों तरफ आप कर सकते हो। अब ये twenty one twenty two thousand का इन्वेस्टमेंट था हमारा। अब इसमें देखते हैं अगर ये दो हज़ार वन थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट होता है हम लोग इसमें से फिर बुक करके निकल जाएंगे, है ना। कि आपको टेन परसेंट अगर मिलता है तो क्या बुरी बात है इसमें।
अब ये देखो ये स्पॉट में है, ये मैंने स्पॉट में लिया था और ये मैंने equity में लिया था, हे सॉरी ये मैंने फ्यूचर एंड ऑप्शन में लिया था। तो देखो नाइन सेवन बारह सौ, चलो मैंने अभी इसमें एग्जिट कर दिया वन थाउजेंड रुपीज़ के साथ। और ये देखो अब ये स्पॉट में ऊपर जा रहा है। अब यहाँ पे जो equity में ट्रेड करते हैं इनके लिए यहाँ पर ये हंड्रेड का प्रॉफिट है, हम लोग इसमें से अभी अभी एग्जिट कर देते हैं। ये आपको धन में आना है, धन में बस आपको दस ये करना है, नहीं तो आप यहाँ पे भी एग्जिट कर सकते हो, ठीक है। अब मैंने आपके सामने ये ट्रेड करके दिखाया कि एफ एन ओ में कैसे ट्रेड करना है आपको और आप स्पॉट में भी कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो मेरा ये ट्रेड है ये अभी मेरा पोजिशनल ट्रेड चल रहा है, जैसे मैंने आपको बताया था कि इसका रिजल्ट मैं आपको आने वाले टाइम में बताऊंगा। बाकी ये देखो आप नीचे अभी का देख सकते हो, ये ओवरनाइट है और ये अभी जो चल रहा है इसमें आप देख सकते हो ये हमने श्रीराम फाइनेंस का कॉल लिया था जहाँ पे ट्वेंटी वन थाउजेंड का कुछ इन्वेस्टमेंट था ना, तो वहाँ पे वन थाउजेंड अगर आप इसको और भी ज़्यादा होल्ड करते हो तो और भी भागेगा। तो इस तरह आप अब देखना, अब ये मुझे विप्रो जैसे ये इन स्टॉक जो है वो डे लो के आसपास जा रहे हैं उनके बारे में बता रहे हैं। अब यहाँ पे आप और भी चीज़ें सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको बस स्पेसिफिक कोई एफ एन ओ स्टॉक्स में करना है तो भाई आप एफ एन ओ स्टॉक्स में भी कर सकते हो। तो अब इसमें जिसको equity में करना है वो equity में करेगा, जिसको एफ एन ओ में करना है एफ एन ओ में करेगा। बट मैं आपको एक सजेशन दूंगा, अगर आपको इसकी आइडिया नहीं है तो आप ये सब चीज़ें एफ एन ओ में ट्राई मत करना। आप सिंपल आओ भाई और यहाँ पे equity में ट्रेड करो, मस्त अच्छा खासा कैपिटल आप, अगर आपके पास ठीक ठाक कैपिटल है, जैसे ये देखो एच ई जी, अब ये मुझे बता रहा है ये स्टॉक के बारे में। चलो अब ये देखो, ये अब जो स्टॉक है वो सेवन परसेंट भागा है, तो क्या अब इसमें ट्रेड लूंगा? The answer is no. इतना भागने के बाद अब मैं नहीं लूंगा, मैं अभी वेट करूंगा। ये स्टॉक आपको भर भर के बताते रहता है। अब ये भाग चुका है, क्यों? क्योंकि मैं इसको थोड़ा लेट देख रहा हूँ। अगर आप सुबह सवा नौ बजे के देखेंगे तो ये स्टॉक आपको परफेक्ट जगह पे मिलेंगे। अभी देखिए महिंद्रा एंड महिंद्रा ये वन परसेंट भागा, हाँ ये, ये, ये फिर भी ठीक है, हम इसमें प्लान जरूर कर सकते हैं। ये आपको बताता ही जाएगा कि किस तरह स्टॉक से, कोई ज़्यादा लोड ही नहीं लेना इसमें, है ना। ये आप देखो, आपने बहुत सी स्ट्रेटेजी देखी होगी कि आपको मूविंग एवरेज लगाओ, आर एस आई वगैरह लगाओ, ये सब करो। तो अगर आपको वो स्टॉक सर्च करने, आप सर्च कर सकते हो। बट आपको बना बनाया अगर धन के प्लेटफॉर्म पे ये अगर फीचर मिलता है जहाँ पे स्क्रीनर लगाने के बाद, जैसे देखो ये आईसीआईसीआई बैंक, अभी आईसीआईसीआई बैंक निकल रहा है, ये ब्रेकआउट, अब इसने बता दिया। ये मैं अभी मैंने आ, फिल्टर कौन से कौन से लगाए, मैंने यहाँ पे वॉल्यूम भी लगाए कि मुझे पोटेंशियल वॉल्यूम, अच्छा खासा वॉल्यूम भी चाहिए। तो अब यहाँ पे H D F C bank, I C I C I bank, जैसे एच डी एफ सी देखा है कि ऑलरेडी भाग चुकी है, बट अगर आप ये सुबह देखोगे ना, ये नौ सवा नौ बजे के पास, सवा नौ बजे के पास अगर आप इसको देखते हो तो ये सब स्टॉक, जैसे ये H D F C bank है, ये आपको यहाँ पे ही मिल जाएगी। तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, डे आई के ऊपर निकल चुका है इस तरह, ठीक है।
नहीं तो हम लोग आप यहाँ पे डायरेक्ट आ सकते हो स्क्रीनर पे इंट्राडे स्टॉक, अगर हमें इंट्राडे में करना है तो ये देखो यहाँ पे हाई वॉल्यूम, इंट्राडे क्रॉसओवर, तो अगर हाई वॉल्यूम देखेंगे ये जो सब स्टॉक है इसमें वॉल्यूम आया है, जैसे बजाज हाउसिंग फाइनेंस है तो आपको पता है ये तो चलो ठीक है। आप इसमें फिर सर्च भी कर सकते हो कि कस्टमाइज़ करके कि मुझे कौन से कौन से स्टॉक्स में करना है, कौन से index में प्लान करना है। जैसे मुझे बस निफ्टी फिफ्टी में ही देखना है, अब ये मैंने फिल्टर लगा तो अब यहाँ पे टाटा स्टील हाई वॉल्यूम वाला है ये। इस तरह हम लोग यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। तो ये मैं क्यों बता रहा हूँ, आने वाले टाइम में फिर मैं आपको चार्ट के हिसाब से आप अपने आप भी कैसे प्लान करना है वो भी बताऊंगा। बट ये अगर बना बनाया आपको मिल रहा है तो मेरे ख्याल से इसमें क्या इशू है आपको ट्रेड करने के लिए, तो आप इसको ज़रूर चेकआउट कर लेना। मे बी आप लोग बहुत ज़्यादा स्क्रीनर यूज़ कर रहे होंगे अलग अलग, बट ये स्क्रीनर मुझे बहुत सही लगा क्योंकि ये आपके ब्रोकर के साथ ही कनेक्ट हो रहा है। तो आपको कोई और, जैसे देखो अब ये मुझे बता रहा है H D F C A M C, देखो इसने भी ब्रेकआउट कर दिया है, तो ये भी आप इसमें भी प्लान कर सकते हैं। बस अब ये टाइमिंग जो है, जैसे अभी ग्राफिक, आपको ये बस देखना है। अब इसमें आपको क्या क्या देखना है, आपको बस देखना है कि ये स्टॉक अगर फाइव परसेंट भागा है, नहीं मैं इसको नहीं प्लान करूंगा। ये स्टॉक कोई अगर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर मिलता तो मैं इसको यहाँ पे प्लान करता। तो ये आपको सुबह पता चल जाएगा सवा नौ या फिर दस बजे के पास देखोगे तो। थोड़ा लेट होने के बाद ये स्टॉक देखो ये इतने भाग गए, क्योंकि ये वीडियो में थोड़ा लेट बना रहा हूँ, है ना। तो आप इस तरह यहाँ पे प्लान कर सकते हो। ये बहुत ही ईजी मेथड मैंने आपको बता दी है। बाकी आपका कोई भी सजेशन रहेगा आप मुझे यहाँ पे आइए स्कैनेक्स पे आके इंट्राडे स्क्रीनर पे आपको जो चाहिए कि नहीं मुझे आरएसआई के हिसाब से चाहिए, मुझे इंट्राडे क्रॉसओवर में चाहिए, ईएमए क्रॉसओवर के बाद, आप ये सर्च कर सकते हो। ओपन हाई है ना, जो स्टॉक्स में ओपन हाई मतलब जो जो बेरे स्टॉक हमें कैसे पता चलेंगे जिनका ओपन और हाई सेम है। जैसे टीसीएस अब ये बता रहा है, टीसीएस अगर हम लोग देखेंगे तो इसका ओपन और हाई सेम है, मतलब ये बेरे स्टॉक है। ये आपको सुबह ही पता चल जाएगा। सवा नौ बजे आप जैसे ओपन और हाई देखोगे, ओपन और लो देखोगे तो वो बुलिश स्टॉक हो जाएगा। ये देखो ओपन और लो, तो ये बुलिश स्टॉक हो गए जो उस दिन एक लो लेवल के नीचे आए ही नहीं है, जहां से ओपन हो रहे वहां से भाग गए। जैसे आईसीआईसीआई बैंक, ये ओपन और लो इसका सेम है, मतलब ये बुलिश है, ये देखो। तो ये बहुत बेस्ट चीज मुझे लगी दोस्तों। तो स्टॉक सिलेक्शन के लिए इंट्राडे में जो जो करना चाहते हैं आप ये जरूर यूज करना। अगर आपको चीजों को कॉम्प्लिकेटेड करना है तो आप चीजें को कॉम्प्लिकेटेड करो, बट अब ये ऐसे सॉफ्टवेयर आ रहे हैं जो आपको बना बनाया फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहे हैं, तो आपको क्यों नहीं यूज करना चाहिए। तो मेरे ख्याल से आपको इसको जरूर यूज करना चाहिए।
तो इसके लिंक मैंने आपको धन की डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अकाउंट ओपन करने के बाद आप गूगल फॉर्म भरना, आपको वेबिनार का एक्सेस और गिव अवे के लिए भी आप एलिजिबल हो जाओगे। साथ ही साथ आप फिर आप स्कैनेक्स को उसके साथ कनेक्ट कर देना, आपका काम हो गया। बाकी इसमें आने वाले टाइम में हम लोग किस तरह एक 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 स्टॉक्स को किस तरह फाइंड आउट करेंगे, स्क्रीनर यूज करके मैं वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो पे आपका कितना रिस्पॉन्स आता है हम लोग देखते हैं, फिर मैं आपके आने वाले टाइम में हम लोग इससे अच्छे ही एडवांस लेवल के वीडियो बनेंगे, ठीक है। So yes, thank you so much. बाकी आपका कोई भी कमेंट और सजेशन रहेगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। वीडियो को लाइक कर देना और आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना।